Hello everyone, I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और उतने ही अच्छे तरीके से आप सभी लोगों की पढ़ाई चल रही होगी। तो इस वीडियो में हम English medium वाले स्टूडेंट के लिए देखने वाले हैं भाई क्या साइंस की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विथ Solution. तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, अंत तक देखना। और ये भी हम देखते हैं कि आखिर इतनी हमारी शिकायत रहती है कि English medium की नहीं आ रही, English medium की नहीं आ रही, जबकि मैक्सिमम चीज़ें हम, हम जितना आपको अवेलेबल करा सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दोनों मीडियम में होती है, practice set दोनों मीडियम में होती है, जो कि ऑलरेडी डल चुकी है, ठीक है। आपको स्ट्रेटजी वाली वीडियो में भी बता रखे थे ये ये चीज़ें हैं करके। बट चलो भाई अब देखते हैं कि एक्चुअल में हाँ आप कितने यहाँ, यहाँ पर अपनी जो इंटरेस्ट शो करते हो वो चीज़ें भी यहाँ से हो जाएगी, ताकि आपकी बाकी जो सोशल साइंस एसएसटी का जो आना है उसमें भी वो चीज़ें हम एक्चुअल में मेजरमेंट कर पाएंगे कि हाँ बच्चे कितने इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। तो चलो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं भाई, जिसकी तैयारी नहीं हो रखी वो बिल्कुल ध्यान से देखो, हो गई है तो सो रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से चाहो तो देख सकते हो, नहीं तो अपना जो जिससे पहले पढ़ रखे हो उससे रिविजन कर सकते हो, ठीक है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है जो सेट ए के लिए हम लेकर आ गए हैं, सेट ए के। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चंस को हमें समझना पड़ेगा, ठीक है। आ, देखो फर्स्ट क्वेश्चन है द पिरामिड ऑफ एनर्जी। जो एनर्जी की पिरामिड होती है वो ऑलवेज स्ट्रेट होती है, इन्वर्टेड होती है, इन्वर्टेड एंड स्ट्रेट होती है, नॉन ऑफ दोस यहाँ पर बताना है। तो इसकी आंसर्स की अगर हम बात करें तो ये क्या होती है, ऑलवेज स्ट्रेट होती है। कौन भाई, पिरामिड ऑफ एनर्जी। तो इसको दिमाग में रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है, Darwin theory is based on, जो डार्विन की थ्योरी है वो किस पर बेस्ड है, ठीक है। तो याद रखना observation made during the journey, ठीक है। उन्होंने क्या बीगल का जर्नी किए थे, उसी जर्नी के ऑब्जर्वेशन के बेस पर ही क्या बना था पूरा का पूरा डार्विन ने अपनी थ्योरी बनाई थी, ठीक है। और उस थ्योरी को उन्होंने एक बुक पे लिखी थी, उस बुक का नाम भी पूछा जा सकता है मे बी, तो उसको याद रखना origin of species by means of natural selection, understand, ठीक है। तो फिर हम आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन की अगर बात करें, the chemical formula of methanol is, तो मेथनॉल की केमिकल फार्मूला की अगर हम बात करें तो वो क्या हो जाएगा, हो जाएगा भाई उस सी एच थ्री ओ एच वाला, ठीक है। ये फर्स्ट इसकी क्या हो जाएगी, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्लियर है। फिर फोर्थ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर इसके एमसीक्यूज का, gas obtained by heating potassium permanganate, मतलब हम पोटेशियम परमैंगनेट को जब हीट करते हैं तो कौन सी गैस जो ऑब्टेंड होती है, कौन सी गैस जो रिलीज होती है, ये पूछा जा रहा है। तो इसकी आंसर्स की अगर हम बात करें तो आप सबको पता है यहाँ पर क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट को जब हम हीट करते हैं तो कौन सी गैस रिलीज होती है, ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है। तो आपको याद रखना ये तीनों गैस का बेसिक चीज़ें पढ़ लो, क्योंकि तीनों में से क्वेश्चंस तो एक पूछे ही जाएंगे, इवन वो फाइव मार्क्स के लिए भी क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसलिए चीज़ों को समझते हुए अच्छे से आपको करना है कि नाइट्रोजन गैस की एक इक्वेशन, मतलब उसकी कैसा होगा chemical equation, and also for hydrogen and oxygen, इसकी यूजेस, यूजेस और उसकी इक्वेशन, ये आपको अच्छे से लर्न होनी चाहिए, क्लियर है। याद रखना उसी से इर्द गिर्द घूमते हुए क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। फिर If the object is at a distance of 3 centimetre from the plane mirror, कोई ऑब्जेक्ट है वो प्लेन मिरर से 3 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है, तब then the distance of the image, तो डिस्टेंस, अ, इमेज कितने डिस्टेंस पर बनेगा, तो इसकी आंसर्स की हम बात कर ले तो वो 3 सेंटीमीटर पर ही बनेगा, क्योंकि वो प्लेन मिरर है, ठीक है। दूसरी मिरर रहती तब वहाँ पर हम दूसरा बोल सकते हैं, but in case of plane mirror वहाँ पर वो सेम डिस्टेंस पर ही उसकी इमेज बनेगी, अंडरस्टैंड। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर दो बोल सकते हैं pH value of saliva is less than, तो सलाइवा की जो पीएच वैल्यू होती है, ठीक है, उसको पूछा जा रहा है क्या होती है। फिर alloy are a blank mixture of two और मोर मेटल और नॉन, अ, क्या बोला जा रहा है, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। तो इसकी आंसर्स की बात करें तो आपको क्या लिख के आना है भाई, देखो फर्स्ट का जो सी, अ, क्या सलाइवा, सलाइवा का क्या होती है, 7 से बिलो होती है। फिर वहाँ पर होमोजीनस लिख के आना है, ठीक है। फिर थर्ड की अब बात करें तो ब्लैंक इज नॉट नेसेसरी और रेडिएशन फॉर हीट ट्रांसमिशन, अ, जो मीडियम, अ, रेडिएशन के थ्रू क्या है, हीट ट्रांसमिशन के लिए क्या की जरूरत नहीं पड़ती, मीडियम की, क्योंकि वहाँ डायरेक्टली सनलाइट के थ्रू क्या होती है, वहाँ पर ट्रांसमिशन होती है, ठीक है। तो ये याद रख लेंगे। The, uh, the unit of power of lenses, ठीक है, वो क्या होती है, डायप्टर, ठीक है, डायप्टर होती है। फिर हार्मोन्स सिक्रेटेड बाय, जो हार्मोन्स किससे रिलीज होती है, तो फॉ-, अ, किससे, plants are auxin, gibberellins and cytokinin, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये जो है कौन सा, प्लांट्स के तीनों हार्मोन, हार्मोन है, ऑक्सिन, जिब्रेलिन्स एंड साइटोकाइनिन। तो इसको अच्छे से याद रखेंगे। पूछा जाता है कि प्लांट्स हार्मोन्स के नेम लिखो करके, write down the, uh, names of plant hormones, तो ये आपको याद रख लेना है तीनों, auxin, gibberellins and cytokinin, clear है। फिर आपको यहाँ पर ये कर लेना है भाई अच्छे से, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैच द कॉलम दिया है तो आपको इसके आंसर्स का कोडिंग अच्छे से मैच कर लेना, और मैच द कॉलम तो आपसे बनने वाला है, जो भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है वो फिल इन द ब्लैंक्स में होना है, क्योंकि उसमें कोई ऑप्शन रहेगा नहीं आपके पास, इसलिए उसको बहुत ध्यान से करना, ठीक। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते चलते हैं भाई, या-, यही सब क्वेश्चंस हम आपको हिंदी मीडियम में भी और आप टॉप 50 क्वेश्चन है, इवन आप Nichod Series English medium के फॉलो कर रखे होंगे तो उसमें भी यही क्वेश्चंस देखिएगा, और Nichod Series से आपको बता दूं क्वेश्चंस बाहर नहीं जाने वाले। ये आप टॉप 50 देखोगे तो टॉप 50 वाले में भी निचोड़ की पूरी क्वेश्चंस को वहाँ पर डाला गया ताकि आप उसकी पीडीएफ डाउनलोड कर सको, है ना। तो पीडीएफ डाउनलोड करोगे तो उसमें से लगभग पूरी क्वेश्चंस आपने देख रखे हैं, है ना। आप किसकी देखिए, आप मैथ्स की देखिए, मैथ्स में एक क्वेश्चन जो है न्यू क्वेश्चन जो आई थी 3 मार्क्स के लिए वो बस बाहर हुई, तो बाकी पूरी क्वेश्चन उसमें थी, है, अभी भी जाकर के आप कंफर्म देख सकते हो। तो यहाँ पर भी वही होगी। देखो pH value of soil, soil of Tikeshwari field is 4.2, ठीक है, जो टिकेश्वरी की फील्ड है कि, अ, पीएच वैल्यू है कितनी, 4.2 है। A good.
field of crop, मतलब good at of crop, how can the control the pH value of soil. तो सिंपल से आपको याद रखना पड़ेगा कि जो, अ, किसकी फील्ड की पीएच वैल्यू कितनी होनी चाहिए, 5 टू 8 के बिटवीन में होना चाहिए। अब यहाँ पर वो क्या बिलो 5 है, देन यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर पीएच वैल्यू मैनर लाइम, यहाँ पर उसको पीएच वैल्यू, अ, वैल्यू को मैनेज करने के लिए आपको लाइम और a should be added in the field, ठीक है, वहाँ पर क्या ऐड करना पड़ेगा, लाइम और a should be added in the field, याद रखेंगे चीज़ों को, ठीक है, उसके किसको पीएच वैल्यू को मेंटेन रखने के लिए। तो इस तरीके से बेसिक चीज़ें याद रखना है आपको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या बोला जा रहा है, इस तरीके से फंक्शनल ग्रुप आपको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पर, ठीक है। तो फंक्शनल ग्रुप बहुत ईजी होते हैं, जो लास्ट वाली होती है ओ एच ही होती है, जैसे कि इसमें सी एल है, इसमें सी, इसमें क्या है भाई सी एच ओ है, वही उसकी क्या है फंक्शनल ग्रुप है। तो फंक्शनल ग्रुप के लिए क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप लोग बहुत ध्यान से करोगे, ठीक है। फिर यहाँ पर देखो, अ, write any two uses of biogas, biogas की आपको सिंपल सा दो यूजेस पूछा जा रहा है और इसी से रिलेटेड ही क्वेश्चंस आपको पूछा जाएगा। यहाँ पर बायो, बायोगैस बोला जा, जा रहा है, सेल से भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग बहुत ध्यान से करेंगे। तो देखो सिंपल से हम समझते हुए चलते हैं और अब फाइनल इसको करते चलो। Biogas used for as a fuel, ठीक है, बायोगैस को एज अ फ्यूल यूज करते हैं फॉर कुकिंग फूड के लिए, ठीक है, एज अ फ्यूल यूज करते हैं। दूसरा biogas used as a fuel for lighting and, uh, to run engines, ठीक है, मशीनों को चलाने के लिए, इंजन्स को चलाने के लिए इसका यूज करते हैं। तो बेसिक ये चीज़ों को समझते हुए चलो और याद करते चलो, ठीक है। फिर, uh, व्हाट इज रिजनरेशन, इसको कर लेना है भाई। What is 10% law in biosphere, 10% law क्या होती है उसको एक्सप्लेन करना है आपको। इसी से ही आसपास के क्वेश्चंस आपको डेफिनेटली पूछे जाएंगे। आसपास के मतलब है कि इसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, जिस चैप्टर से उसी चैप्टर से लगभग। और फिर भाई इस क्वेश्चंस को मैं आपको बोर्ड में एक्सप्लेन किया हूँ, तो बहुत से बच्चों को भाई अब उसमें हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम कोई इशू तो होता नहीं मेरे हिसाब से। अ, इसमें अगर जब, अ, पैरामीटर जो चेंज करवाने वाला क्वेश्चन है उसमें कोई हिंदी मीडियम के नहीं, क्योंकि कहीं पर भी ऐसा हिंदी में लिखा नहीं है। आपको स्टेप्स, अ, फॉलो करना है, याद रखो हर बात के लिए हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, है ना। कुछ चीज़ें हैं आपको जो चीज़ें हो रही है मान के चलो उससे समझ सकते हो तो कोशिश करो कि हाँ भाई हम ऐसा कर सकते हैं करके, यही होती है रियल पढ़ाई, ठीक है। तो इन चीज़ों को कर ही लेना है आपको, कंफर्म क्वेश्चन है। फिर what is mean by refraction of light, refraction of light क्या होती है ये आपको करना है। How is different from the reflection of light, तो रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन दोनों को आपको अच्छे से कर लेना है, दोनों की आपको रूल्स पता होनी चाहिए, ठीक है, याद रखना। और दोनों की टाइप्स, एक्चुअल में रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की तो, अ, उसकी, अ, रिफ्लेक्शन की डेफिनेशन, देन उसकी टाइप, देन उसकी रूल्स, ये पूरा बेसिक चीज़ें आप करते हुए आओगे, ठीक है, तब जाके आपको होगा। फिर यहाँ पर पूछा जा रहा है लिस्ट थ्री मेथड ऑफ, अ, किसके प्रोड्यूसिंग मैग्नेटिक फील्ड। अ, मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक्चुअल में मैग्नेट का भी आपको प्रॉपर्टीज पूछा जा सकता है। फिर मैग्नेट जो, अ, लाइंस होती है, है ना, मैग्नेटिक फोर्स लाइन जो होती है उसकी भी आपको प्रॉपर्टीज पूछा जाता है। तो वो याद रखना, ये पूछे जाएंगे या तो वो सब पूछे जाएंगे, तो आपको लोग को ये सब चीज़ें हमेशा अच्छे से कर लेना, ठीक। फिर 10 नंबर के क्वेश्चंस में क्या बोला जा रहा है, what assumption did Mendel made by his experiment, write any 3 experiment. जो मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट में क्या क्या, क्या जब क्या क्या अजम्पशन जो है बनाए, फाइंड आउट किए, उन चीज़ों को एक्सपेरिमेंट को, अ, अच्छे से कर लेना, मतलब अजम्पशंस को अच्छे से आपको प्रिपेयर कर लेना है, ठीक है। फिर उसी तरीके से इस टाइप से क्वेश्चन तो चैप्टर नंबर 4 से पूछे ही जाएंगे, जिसमें आपको कौन सा स्ट्रॉन्ग एसिडिक है, कौन न्यूट्रल है, कौन वीकली रहेगा, है ना, कौन स्ट्रॉन्ग बेसिक रहेगा, तो इसके बेसिस पर बताना पड़ेगा, ठीक है। पीएच वैल्यू 2 है, 7 है, मतलब 7 है मतलब समझ आ जाता है कि ये न्यूट्रल ही होगा, आपको पता है, ठीक है। फिर यहाँ पर 8 और 13 ये दोनों क्या है, जाहिर सी यहाँ पर एसिड एक ही तो है, कौन है भाई, 2 जो है, 2 एसिड है, एक वन ओनली वन, एंड और 13 और 8 वाला जो है आपका क्या होगा भाई, वो जो है बेस होगा। तो कौन स्ट्रांग होगा, जो जितना ज़्यादा 7 से जितना ज़्यादा डिस्टेंस पर रहेगा, दूर जितना ज़्यादा पर रहेगा, जैसे कि ये 7 होती है, 7 से 8 9 10 वो जितना ज़्यादा दूर रहेगा वही ज़्यादा स्ट्रांग होता है। मतलब यहाँ पर 13 जो है दूर है, डिस्टेंस इसकी बहुत ज़्यादा है ना, मतलब ये यहीं पर क्या होगा, स्ट्रांग होगा। ये बेसिक चीज़ें समझते हुए चलेंगे, ठीक है। इसके और में दिया गया है, अ, write 4 limitation of Mendeleev's periodic table. Mendeleev की जो पीरियोडिक टेबल की उसकी लिमिटेशन लिखना है कि क्या क्या एक्चुअल में लिमिटेशन है, उन चीज़ों को आपको लिखना है, ठीक है। उन्होंने क्या क्या एक्चुअल में अपने पीरियोडिक टेबल में नहीं कर पाए थे, तो उन चीज़ों को 4 पॉइंट इस तरीके से आपको मेंशन करना पड़ेगा। फिर what is structure of PVC, write any 4 uses of it. PVC क्या की स्ट्रक्चर्स बनाना है, फिर उस स्ट्रक्चर्स की क्या करना है आपको एक्चुअल में, आ, मतलब सॉरी उस पीवीसी का ही आपको यूजेस लिखना है। तो स्ट्रक्चर्स आपको इस तरीके से बना लेना है, पॉल-, पॉलीविनाइल क्लोराइड का करके, ठीक है। फिर आपको इसकी यूजेस की बात करें तो यूजेस आपको यहाँ से देख लेना है अच्छे से, ठीक है। जैसे कि यूजेस, तो यूजेस क्या क्या है भाई, in a coating of cable wires and electric appliances, ठीक है, उसके कोटिंग के लिए उपयोग यूज किया जाता है। फिर दूसरा in mudguard appliance in cycle और मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल में मडगार्ड के लिए यूज किया जाता है। फिर थर्ड है रेनकोट में किया जाता है, टेबल कवर में किया जाता है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। इन टॉयज और खिलौने में इनका यूजेस किया जाता है। तो ती-, 3 टू 4 यूजेस आपको इसको बेसिकली आपको कर लेना है, क्लियर है। फिर इसका write any chemical name and formula of bleaching powder and two uses of it. तो ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, आप चैप्टर नंबर 17 में ये चीज़ें आपको करना है, मतलब करना है, ये याद रख लो, ठीक है। यहाँ से आप चैप्टर नंबर 17 की अगर मैं बात करूँ तो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूँगा आप सिर्फ उसको ना तो परीक्षा बोर्ड सार मॉडल पेपर इससे, इससे उसे ना करने के बजाय आप सीधी बात है पूरी तरीके से बुक लर्न कर लो।
आप सॉल्ट से स्टार्ट करो पूरे चैप्टर्स को पढ़ना, मतलब हर किसी का उसका क्या केमिकल फॉर्मूला अच्छे से पता होना चाहिए, केमिकल नेम एंड फॉर्मूला, हर किसी chemical name and formula and also उस, उसके यूजेस, ये आपको पता होनी चाहिए उसके लिए, ठीक है। तो आप अच्छे से उस चीज़ों को कर लेना। फिर write four main points of the role of क्या है हैबिटल इन इवोल्यूशन ऑफ ऑर्गेनिज्म, ठीक है। तो ये आपको करके ही आना है भाई, ठीक। फिर who is called the father of genetics, तो ये तो बहुत ही अब सो इजी भाई, सो इंपॉर्टेंट, क्लियर है, इसको कर ही लेना इस क्वेश्चन को भी। फिर आगे बढ़ते भाई और भी क्या क्या दिया हुआ है इसमें, जैसे कि 14 की बात करें तो यहाँ राइट द डिफरेंस बिटवीन क्या है एरोबिक एंड एनारोबिक रिस्पायरेशन, ठीक है। तो ये तो इसको भी मोस्ट इंपॉर्टेंट मान के चलो इसको, ठीक। फिर इसके और में दिया difference between blood and lymph, तो इसको भी कर सकते हो, ठीक। फिर ये 15 वाली क्वेश्चंस कर लेना है। फिर आगे बढ़ते भाई हमारा इस पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अगर इस बार हम बात करें चैप्टर नंबर थ्री से, सॉरी सिक्स से, तो दो है भाई, क्योंकि ओम्स लॉ की अगर बात करें तो प्रीवियस ईयर में आ रखे 2023 में, तो इस बार के लिए दो ऑप्शन, एक तो पैरेलल कॉम्बिनेशन, ठीक है, और सीरीज कॉम्बिनेशन। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन और सीरीज कॉम्बिनेशन दोनों को आपको अच्छे से कर लेना विद डायग्राम, और इसके जो फॉर्मूलाज है इसको डिराइव करने आना चाहिए, जैसे इसमें डिराइव करके पूरी तरीके से इन लोग बताए हैं, ठीक है। और ऑलरेडी नहीं आती है तो भाई डली हुई है चैनल पर, वो जा करके आप देख सकते हो, ठीक है। फिर आपको मोटर दिया जाएगा, आपको पता है मोटर जनरेटर, ये दो चीज़ आपको करना ही है। मोटर तो पूरा कैसे करोगे, किसके बेसिस पर करोगे, अगर मोटर जनरेटर को करोगे तो label principle working label diagram, ये सब चीज़ को आपको कंप्लीटली पूरी तरीके से करते हुए जाना है, ठीक है, कि कौन से प्रिंसिपल पर काम करता है। तो फिर ये क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। इसमें फिर वाटर मेटाबॉलिक मेटाबॉइल्स, ये सब चीज़ें कर सकते हो। फिर 18 की बात करें तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको करना ही, draw label diagram of nerve nervous cell, तो ये करोगे ही करोगे। फिर इसको देखो इस तरीके से अब हमें टूटा रहेगा, ठीक है। तो चीज़ों को समझना है और जो भी क्वेश्चंस आपको यहाँ पर दिखाया जा रहा है उसको 100% आपको प्रिपेयर कर ही लेना है, क्लियर है। तो हम इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। आप कोशिश करो कि सभी क्वेश्चंस को इसमें से, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है भाई, है ना, इसको प्रिपेयर कर लो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, फिर मिलते हैं आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियो में।